बिजली का तार चोरी करने वाले अंतर्राज्यीय तार चोर गिरोह के दो चोरों को आज तोरपा पुलिस ने धर दबोचा है। पुलिस ने यह कार्रवाई एक गुप्त सूचना के आधार पर की है, जिसमें पुलिस को बताया गया था कि अंतर्राज्यीय तार चोर गिरोह के दो चोर जो कि कामडारा से बिजली का तार लेकर तोरपा खूंटी होते हुए ranchi जाने वाला है, जिसके बाद पुलिस ने कार्रवाई की और गाड़ी को जब्त किया, जिसमें कि भारी मात्रा में बिजली का तार जब्त किया गया है। इसके अलावा गाड़ी से दो चोरों को भी पुलिस ने धर दबोचा है। दोनों ही चोर ranchi जिले का रहने वाला है। बताया जा रहा है कि ये चोर अंतर्राज्यीय चोर गिरोह के सदस्य और इस चोर गिरोह द्वारा अलग अलग क्षेत्रों से हाईटेंशन बिजली के तार को काटकर उसे बेच दिया जाता है। इसी क्रम में आज चोर द्वारा कमडारा क्षेत्र से बिजली का तार को लेकर ranchi की ओर जाया जा रहा था, लेकिन पुलिस ने समय रहते ही तोरपा के दियंकेल के पास चोरों को धर दबोचा है, जिसके पास से पुलिस ने गाड़ी को जब्त करते हुए गाड़ी से लगभग 800 किलोग्राम तार को भी जब्त किया है। इसके अलावा तार काटने का उपकरण भी पुलिस ने जब्त किया है। फिलहाल पुलिस ने दोनों ही चोरों को गिरफ्तार करते हुए न्यायिक हिरासत में जेल भेज दिया है। गिरफ्तार चोरों की बात करें तो गणेश कुमार, पिता कृष्णा साव, ग्राम छोटा नागपुर स्कूल के पास सुखदेव नगर थाना क्षेत्र का रहने वाला है। दूसरा सिकंदर सिंह, पिता जितेंद्र सिंह, ग्राम मधुकम महुआ टोली, थाना सुखदेव नगर, जिला ranchi का रहने वाला है। पुलिस ने दोनों को गिरफ्तार करते हुए न्यायिक हिरासत में जेल भेज दिया है।